Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC के registration 14 अगस्त 24 से स्टार्ट होने हैं। इससे पहले MCC की वेबसाइट पर भी कुछ अपडेट्स हैं और स्टेट की भी counseling के regarding कुछ अपडेट्स हैं। हालाँकि MCC का registration के बाद ही स्टेट की counseling स्टार्ट होगी, लेकिन स्टेट के registration पहले हो जाएँगे। तो अभी तक कौन कौन से स्टेट की क्या अपडेट है ये मैं आपको बताऊँगा, साथ ही साथ MCC की अपडेट भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो एक बार हम अपडेट देखें, उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारे तीन बुक अवेलेबल हैं, MCC के लिए, all india quota के लिए, स्टेट के लिए और ayush वेटनरी के लिए। इसमें जो फैसिलिटी है, चॉइस लिस्ट दे रखी है 2024 के लिए, उसके हेल्प से आप चॉइस फिल कर सकते हैं 24 के लिए। इसमें round wise, category wise, college wise cut off दे रखी है, जिससे आप ये Idea लगा सकते हैं कि पिछली साल किस रैंक पर सिलेक्शन हुआ था और इस साल किस रैंक पर आपकी क्या रैंक है, कहां आपको कॉलेज मिल सकता है। Fees बॉन्ड के बारे में जानकारी है इसमें, counseling प्रोसेस के बारे में जानकारी है। इस प्रकार से चॉइस लिस्ट दी गई है, इस प्रकार से कट ऑफ दी गई है। इसमें ayush और वेटनरी की बुक भी अवेलेबल है और इस MCC की बुक में AIIMS और JIPMER के बारे में भी समझाया गया है, Central Pool Quota के बारे में भी इसमें समझाया गया है, counseling प्रोसेस को एक फ्लो चार्ट से समझाया गया है। ऐसे ही स्टेट की बुक में सभी स्टेट की जानकारी उपलब्ध है। इसमें कट ऑफ वगैरह, डॉक्यूमेंट्स, इसके बाद में चॉइस लिस्ट कैसे करनी है आपको, स्टेट का प्रोसेस क्या है, ऐसे ही ayush वेटनरी की बुक में ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसे ही आप मोर पर क्लिक करेंगे तो तीन बुक्स का लिंक दिया गया है यहाँ पर, या फिर आप हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं MCC की अपडेट के बारे में और स्टेट की अपडेट के बारे में। तो पहले MCC के अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो MCC ने पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स और सीडब्ल्यू इनके लिए नोटिस जारी कर दिया है। तो सबसे पहले एक बार हम पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स का नोटिस देख लेते हैं, उसके बाद सीडब्ल्यू का नोटिस देखेंगे हम। तो पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट हैं, यानी कि विकलांग या दिव्यांग कैंडिडेट जो भी हैं, वो कैंडिडेट से अपना सर्टिफिकेट बनवा लें। ये सर्टिफिकेट के लिए पोर्टल ओपन कर दिया है और ये कैंडिडेट्स इन 16 सेंटर्स पर अपना पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट तैयार करवा लेंगे, क्योंकि ये counseling में जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं उनको ये काम आएगा, counseling इसी से होनी है, ये सर्टिफिकेट रिक्वायरमेंट है इसकी। अब बात करते हैं सीडब्ल्यू कैंडिडेट। तो ऐसे कैंडिडेट्स जो डिफेंस कोटा के हैं दिल्ली स्टेट से, जो कैंडिडेट डिफेंस कोटा के हैं दिल्ली स्टेट से, तो उनको F M S C dot D U dot A C dot in की वेबसाइट पर वहां उनको रजिस्टर करना है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। वो कैंडिडेट जो दिल्ली स्टेट में, जो कैंडिडेट दिल्ली स्टेट के डीयू कोटा में डिफेंस का फायदा लेना चाहते हैं, डिफेंस का फायदा लेना चाहते हैं, ऐसे कैंडिडेट्स डीयू के पोर्टल पर, जो एफएमएससी पोर्टल है, उस पर अप्लाई कर दें और अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दें। तो इस प्रकार से ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड की जो लास्ट डेट है वो 4 अगस्त 24 है शाम पांच बजे तक। तो वहां आप अप्लाई कर सकते हैं जो डीयू के डिफेंस कोटा में admission लेना चाहते हैं। तो ये तो बात हो गई MCC की, यानी कि पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट और सीडब्ल्यू कैंडिडेट्स। अब बात करते हैं आईपीयू की। तो आईपीयू के दोबारा से registration स्टार्ट हो गए हैं इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में। दिल्ली कोटा के जो तीन कॉलेज हैं, सबसे पहले बीएससी, एनडीएमसी और आर्मी का जो कॉलेज है एसीएमएस, उसके लिए registration स्टार्ट हो गए हैं। ये registration पहले भी स्टार्ट हो गए थे, लेकिन जिन कैंडिडेट ने registration नहीं किया है वो दोबारा registration कर सकते हैं पंद्रह सौ रुपए fees डिपॉजिट करके। देखो आईपीयू में दो प्रकार का registration होता है। सबसे पहले registration होता है, application form फिल किया जाता है पंद्रह सौ रुपए fees दे करके, और उसके बाद में इसमें सेंट्रलाइज्ड Counseling के लिए registration होता है वन थाउजेंड रुपीज fees डिपॉजिट करने के बाद। तो जिन कैंडिडेट ने पहले registration कर रखा है पंद्रह सौ रुपए दे करके, वो Counselling के लिए registration करवा दें एक हजार रुपए देके अभी, यानी कि दोनों प्रकार का ये registration जरूरी है। जिन कैंडिडेट्स ने पहले भी registration नहीं किया है वो अभी registration कर सकते हैं पंद्रह सौ रुपए देकर के, और फिर Counselling के लिए उनको अलग से registration करना है वन थाउजेंड रुपीज दे करके। तो ये जो वन थाउजेंड रुपीज Counselling के लिए registration करना है, ये आईपीयू में admission लेने वाले हर एक कैंडिडेट को करना है, चाहे उसने पहले registration कर रखा हो या फिर वो अभी registration कर रहे हैं। तो जो इसकी डेट है वो फर्स्ट अगस्त से स्टार्ट हो जाएगी registration की और Counselling के लिए registration की, और टेंथ अगस्त को ये खत्म हो जाएगी, यानी कि टेंथ अगस्त के बाद में इसमें नहीं कर सकते registration. अब हम आगे बात करते हैं इसमें डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन। तो इसमें ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, कौन-कौन से कैंडिडेट्स के लिए होता है ये? एससी, एसटी, ओबीसी, जेकेएम, पीडब्ल्यूडी और डिफेंस, इसके बाद ईडब्ल्यूएस और आर्मी पर्सनल जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए यहाँ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ऑनलाइन होता है। और जनरल को छोड़ के बाकी सभी का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ऑनलाइन होता है। इसमें आपको कोई कुछ करने की जरूरत नहीं है। Registration करते समय आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड करवाए जाते हैं, जो रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उन्हीं का यहाँ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, तो वो ऑटोमेटिक हो जाएगा। ये दो अगस्त से लेके बारह अगस्त तक ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। अब मैं आपको यहाँ रिजर्वेशन के लिए बता दूं कि इसके अंदर आईपीयू में जो कैंडिडेट इलेवेंथ और ट्वेल्थ दिल्ली से पास आउट हैं वो यहाँ का आईपीयू कोटा अवेल कर सकते हैं, लेकिन कैटेगरी उनको अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो उनको कैटेगरी जनरल में कंसीडर किया जाएगा। दिल्ली स्टेट के कैंडिडेट को SC, ST, OBC, EWS, defence वगैरह में कंसीडर किया जाएगा, लेकिन जो अदर स्टेट से हैं और यहां से दिल्ली से ग्यारहवीं बारहवीं कर रखी है उन कैंडिडेट को यहां आईपीयू में जनरल में कंसीडर किया जाता है। तो ये बाकी के कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने पास दिल्ली स्टेट का S C S T OBC EWS certificate है, रिजर्वेशन के सर्टिफिकेट हैं, वो अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे और उनका ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो जाएगा 2 से 12 अगस्त के बीच में, और फिर वो वेबसाइट पर देख सकते हैं अपना स्टेटस की क्या उनका जो डॉक्यूमेंट्स है वो वेरीफाइड हो गया है या नहीं हुआ है। अब इसमें आपको मैंने रिजर्वेशन के बारे में बता दिया है कि अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ जनरल में कंसीडर होंगे। तो ये आईपीयू के registration है। अगर आपने पहले registration किया है तो एक हजार रुपए देके Counselling के लिए registration कर दें। अगर पहले बिल्कुल registration नहीं किया तो पंद्रह सौ रुपए देके registration कर दें और वन थाउजेंड रुपए देकर के Counselling के लिए registration कर दें। चॉइस फिलिंग MCC के राउंड का जैसे ही चॉइस फिलिंग खत्म हो जाता है उसके बाद यहाँ चॉइस फिल की जाती है, तो उस समय आपको बता देंगे जब चॉइस फिलिंग का समय आएगा। नेक्स्ट अपडेट है पौंडीचेरी स्टेट से। तो पांडिचेरी स्टेट के भी registration स्टार्ट हो गए हैं। इनकी लास्ट डेट सिक्स अगस्त 24 है। मैंने पहले भी वाले वीडियो में बताया था कि यहाँ तीन private कॉलेज हैं। इन तीन private कॉलेज में पिछले साल ट्यूशन fees 16 लाख थी। अभी जैसे ही ट्यूशन fees डिक्लेयर हो जाएगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। और यहाँ जो तीन private कॉलेज हैं इनमें अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं, ये ओपन टू ऑल है। तो जिन कैंडिडेट्स को यहाँ government में, जो पुडुचेरी के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं वो government में admission ले सकते हैं और अदर स्टेट कैंडिडेट private में admission ले सकते हैं। अगर लेना चाहते हैं तो सिक्स अगस्त ट्वेंटी फोर तक यहाँ registration कंप्लीट कर लें वो अपना। इसके बाद में नेक्स्ट अपडेट है तमिलनाडु स्टेट से। तो तमिलनाडु स्टेट ने 2024-25 MBBS bds admission के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है ये लिस्ट इन्होंने डाल दी है इसकी वेबसाइट पर। तो अगर आप तमिलनाडु स्टेट में admission लेना चाहते हैं तो ये डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लें। तमिलनाडु स्टेट में मैनेजमेंट कोटा के तहत अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं। यहाँ ऑल स्टेट कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं private कोटा की मैनेजमेंट seat के लिए। अब बात करते हैं बिहार स्टेट की। तो बिहार स्टेट ने पिछले साल कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी थी कितने बच्चे रजिस्टर हुए थे, उनके Marks क्या थे क्या नहीं थे, किस किस को admission मिला था किसको नहीं मिला था। तो जो एडमिटेड कैंडिडेट हैं उनकी बिहार स्टेट ने यहाँ लिस्ट डाल दी है। अब बिहार स्टेट की जब पिछली बार Counselling हुई थी तो वो बहुत लेट हो गई थी। लेट का मतलब ऐसे लेट हो गई थी कि जैसे कि ऑल इंडिया का थर्ड राउंड चल रहा था तो इनका second, मतलब एक एक राउंड ये लेट हो रहे थे। इसकी वजह से पिछले साल बिहार स्टेट की लास्ट राउंड की कट ऑफ काफी डाउन गई थी, लेकिन फर्स्ट और second राउंड की कट ऑफ काफी ज्यादा हाई रही थी। तो पिछली के हिसाब से, पिछली कट ऑफ के हिसाब से आप थोड़ा सा इसमें इंक्रीज करके Idea लगाएं, क्योंकि लास्ट राउंड की कट ऑफ काफी डाउन गई थी और इस बार ऐसा अगर Counselling ठीक से चली बिहार स्टेट की तो ऐसा होने वाला नहीं है। मैं पहले आपको आगाह कर देता हूं। अब बात करते हैं आगे मेघालय स्टेट की। तो मेघालय स्टेट में भी जो कैंडिडेट 18 सीट्स हैं, जो नॉर्थ ईस्ट की ओपन कैटेगरी की 18 सीट्स हैं, उनके लिए री रिवाइज्ड रिजल्ट आ गया है। तो एप्लीकेशन रीसबमिशन की जो लास्ट डेट है वो 5 अगस्त 2024 रखी गई है। तो जो कैंडिडेट मेघालय स्टेट से बिलोंग करते हैं वो 5 अगस्त से पहले पहले अपना फॉर्म रीसबमिट कर दें यहाँ पर। तो ये जानकारी थी इन स्टेट्स के बारे में। जैसे जैसे बाकी स्टेट्स की अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल के साथ में बने रहें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक व शेयर करें ताकि हर एक स्टूडेंट को इन और इंफॉर्मेशन के बारे में पता चल सके। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।